नमस्कार, राजस्थान Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, नीचे दिए गए बटन पर क्लिक कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए।
खबरें तो आप बहुत देखते होंगे, लेकिन खबरों को गहराई से जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
कांग्रेस कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बुधवार की रात गिरफ्तार हुए चिदम्बरम की फाइल कहां फंसी? क्या था INX घोटाला? कौन है नाबालिग मां बनने वाली, डबल तलाकशुदा, अपनी ही बेटी की हत्या करवाने वाली इंद्राणी मुखर्जी, जो चिदम्बरम के खिलाफ सरकारी गवाह है? क्या सीबीआई नामक तोते के साथ ईडी नामक टॉमी भी आ गया है? INX मीडिया से मुकेश अम्बानी का क्या संबंध है? और इंदौर का एक पुराना मीडिया घराना न्यू वर्ल्ड इस मनी लाइन से कैसे जुड़ा था? क्यों विनिवेश की सरकारी दुकान के काउंटर पर रखी खटारा एयर इंडिया के लिए 70,000 करोड़ के 111 विमान खरीदी के आदेश दिए गए? एक दशक तक फाइलें कहां दबी हुई थी? क्यों चिदम्बरम परिवार की 54 करोड़ की संपत्तियां कुर्क हैं? क्या Amit Shah बदला लेने के मूड में हैं? कई सवाल अनसुलझे हैं और कई अनसुलझे ही रहेंगे। बुधवार की रात कांग्रेस के दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद चिदम्बरम दिल्ली के जिस जोरबाग स्थित बंगले पर गए थे, उसकी कुर्की हो चुकी है। करीब 16 करोड़ के इस बंगले के अलावा स्पेन के बार्सिलोना में करीब 15 करोड़ के टेनिस क्लब, यूके में कॉटेज और भारत में करीब 54 करोड़ रुपए संपत्तियां कुर्क की जा चुकी हैं। 9.25 करोड़ जमा वाले बैंक खाते को भी अटैच कर दिया गया है। अब चिदम्बरम नहीं, Amit Shah के हाथ में है लाठी। कहावत है कि जब नाव को जमीन पर कहीं ले जाना होता है तब उसे गाड़ी पर रखना पड़ता है, लेकिन जब गाड़ी को नदी के पार ले जाना हो तब गाड़ी को नाव पर चढ़ाने की जरूरत होती है। इसका सीधा सीधा आशय यह है कि दिन सभी के आते हैं। एक दौर था जब P. Chidambaram की तूती बोला करती थी। वे मनमोहन सिंह के मंत्रिमंडल में सबसे महत्वपूर्ण मंत्री हुआ करते थे। कभी गृह और वित्त मंत्रालय उनके अधीन था। अब चिदम्बरम खुद गर्दिश में हैं। 2007 में हुए एक सौदे के मामले की जांच करते हुए सीबीआई ने पाया कि वित्त मंत्री के रूप में चिदम्बरम ने जो कार्य किए उनमें कई पेच थे। सीबीआई के अनुसार चिदम्बरम ने न केवल अपने बेटे कार्ति चिदम्बरम को अनेक तरीके से फायदा पहुंचाया, बल्कि उन लोगों को भी फायदा पहुंचाया जो उनके समूह में शामिल थे। वित्त मंत्री की हैसियत से प्रवर्तन निदेशालय P. Chidambaram के हाथ में ही था। सीबीआई में दर्ज एफआईआर के अनुसार चिदम्बरम ने 2007 में 307 करोड़ रुपए के विदेशी निवेश की धनराशि में काफी घपले किए। चिदम्बरम पर गिरफ्तारी की तलवार भी लटक रही है और प्रवर्तन निदेशालय और सीबीआई उनकी तलाश में।
उन्हें दिल्ली हाई कोर्ट से INX मीडिया केस में राहत नहीं मिली थी और उसके बाद से ही चिदम्बरम का कुछ पता नहीं चला था। 20 अगस्त को दिल्ली हाई कोर्ट ने इसी मामले में चिदम्बरम की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी थी। इसके बाद चिदम्बरम ने सुप्रीम कोर्ट का रुख कर लिया, लेकिन वहां उन्हें अभी तक कोई राहत नहीं मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले में तुरंत सुनवाई से इनकार कर दिया। अब इस मामले की सुनवाई शुक्रवार 23 अगस्त को हो सकती है। इससे पहले बुधवार सुबह तीन जजों की बेंच ने कहा था कि राहत से जुड़ी याचिका को मुख्य न्यायाधीश के सामने रखा जाए और सीजेआई रंजन गोगोई ही इस मामले में सुनवाई करेंगे। चिदम्बरम के वकीलों की कोशिश थी कि इस मामले में बुधवार को ही सुनवाई हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। इसके अलावा यूपीए के शासनकाल के दौरान एयर इंडिया के किए गए 111 विमानों के सौदे के सिलसिले में भी P. Chidambaram को जांच एजेंसी ने शुक्रवार को पेश होने के लिए समन भेजा है। एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के विवादास्पद विलय समेत यूपीए सरकार के दौरान के कम से कम चार सौदे ऐसे हैं जिनमें अनियमितताओं और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपों की जांच के लिए कई आपराधिक मामले दर्ज किए गए थे। ये मामले अक्टूबर 2018 में दर्ज हुए थे। चिदम्बरम पर आरोप है कि विदेशी विमान विनिर्माण कंपनियों को फायदा पहुंचाने के इरादे से सरकारी कंपनियों के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए के 111 विमान खरीदे गए थे। जांच एजेंसी ने आरोप भी लगाया था कि ऐसी खरीदारी से पहले ही संकट से गुजर रही सरकारी विमानन कंपनियों को कथित वित्तीय नुकसान हुआ। सीएजी ने भी 2011 में सरकार के 2006 में विमान खरीदने के फैसले के औचित्य पर सवाल उठाया था। विमान खरीदी मामले की जांच अभी तक जारी है। इसमें भी उनका फंसना तय है। अभी भी वे फंसे हैं INX मामले में। कहानी शुरू होती है 2007 से, जब पीटर मुखर्जी और इंद्राणी मुखर्जी की कंपनी INX मीडिया को विदेशी निवेश की अनुमति दिलवाई थी। अनुमति मिली थी केवल 5 करोड़ रुपए के विदेशी निवेश की, लेकिन निवेश हो गया 300 करोड़ रुपए से अधिक। इस निवेश की गतिविधि में P. Chidambaram के पुत्र कार्ति चिदम्बरम भी शामिल हो और उनके अधिकारियों को प्रभावित करने की कोशिश भी की गई थी। INX मीडिया को जिस निजी कंपनी से अरबों रुपए का फंड ट्रांसफर हुआ था, उस पर P. Chidambaram के बेटे कार्ति चिदम्बरम का नियंत्रण था। किसी भी तरह का विदेशी निवेश हासिल करने के लिए foreign direct investment clearance certificate हासिल करना पड़ता है। P. Chidambaram ने खुद फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड की तरफ से INX मीडिया को अनुमति दी थी। इसी मामले की जांच में INX मीडिया के प्रमुख पीटर मुखर्जी से भी न्यायिक हिरासत में पूछताछ की गई। जांच एजेंसियां चाहती थी कि पीटर मुखर्जी और कार्ति चिदम्बरम को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की जाए।
पहले तो P. Chidambaram के पुत्र कार्ति चिदम्बरम कानूनी दांवपेच का सहारा भी लेते रहे, लेकिन सीबीआई ने पाया कि विदेशी निवेश संवर्धन बोर्ड की मंजूरी में काफी अनियमितताएं की गई और काले धन का लेन देन भी इस मामले में संभव है, जिसे तकनीकी भाषा में मनी लॉन्ड्रिंग कहा जाता है। सीबीआई और ईडी अभी इस मामले में पड़ताल कर रही है कि किस तरह अनुमति से कई गुना ज्यादा विदेशी मुद्रा प्राप्त की गई और उसे अलग-अलग कारोबारों में लगाया गया। पीटर मुखर्जी स्टार टीवी के भारत स्थित प्रमुख रहे हैं। मीडिया जगत में उनका काफी नाम भी है। पीटर और उनकी पत्नी इंद्राणी ने INX मीडिया कंपनी बनाई। प्रमोटर के रूप में मुखर्जी दंपति ने विदेशी निवेश के लिए प्रयत्न किया और उसमें सफल भी हो गए। विदेशी निवेश संबंधी अनुमति के सिलसिले में वे वित्त मंत्री P. Chidambaram से मिले थे। चिदम्बरम ने दोनों की गुजारिश पर कहा था कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, बदले में आप दोनों मेरे बेटे की कार्ति के बिजनेस में मदद करना। इसके बाद कार्ति और मुखर्जी दंपति मिलकर काम करने लगे। इस तरह कार्ति चिदम्बरम INX मीडिया से जुड़ गए। कुछ समय पूर्व जब ईडी की जांच टीम एयरलाइंस मैक्सिन डील की जांच कर रही थी, तब कार्ति चिदम्बरम से जुड़ी कंपनियों में विदेशी पैसा आने की बात सामने भी आई। जांच की गई तो उसकी परतें खुलने लगी। INX की प्रमोटर इंद्राणी मुखर्जी सरकारी गवाह बन गई और उसने जो बयान दिए वे सब चिदम्बरम के खिलाफ जाते थे। इंद्राणी मुखर्जी शीना बोरा हत्याकांड में आरोपी है। इंद्राणी पर आरोप है कि उसने अपनी और पूर्व पति संजीव खन्ना की बेटी शीना की हत्या की। इंद्राणी मुखर्जी INX मीडिया में सीईओ रही हैं। कंपनी बनने के दो साल बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया और कंपनी में अपनी हिस्सेदारी भी बेच दी। INX मीडिया भी बनने के बाद से ही अनेक मामलों में विवादों में रहा है। पहले इस कंपनी पर एक संस्थापक वीर संघवी का नियंत्रण था, लेकिन कंपनी बनने के बाद इंद्राणी और पीटर ने वीर संघवी को बाहर जाने के लिए मजबूर कर दिया। INX न्यूज मीडिया में इंद्राणी मुखर्जी ने पूरी तरह मनमर्जी से काम किया। कई वरिष्ठ पत्रकार जैसे अविरुक सेन, राजेश सुंदरम, निक पोलार्ड, अरुण राम चौधरी, कैलाश मेनन आदि को उसने बाहर का रास्ता दिखा दिया। प्रकाश पात्रा और नरेंद्र नाग जैसे कई वरिष्ठ पत्रकारों ने इंद्राणी के दुर्व्यवहार के खिलाफ इस्तीफा भी दे दिया। पत्रकारों ने तत्कालीन सूचना प्रसारण मंत्री प्रियरंजन दासमुंशी तक अपनी बात भी पहुंचाई। पत्रकारों ने उन्हें बताया कि INX मीडिया में मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा लगा हुआ है। दासमुंशी ने तत्कालीन वित्त मंत्री P. Chidambaram को मामले से अवगत कराया और जांच करने की बात भी कही। ऊपरी दबाव के बाद INX मीडिया ने पूर्व पत्रकार अविरुक सेन से सेटलमेंट कर लिया और उन्हें दो करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया। इसके बाद अविरुक शांत बैठ गए। वीर संघवी के बाहर जाने के बाद निवेशकों के दबाव बढ़ने लगे। INX मीडिया ने जब तक अपना समाचार चैनल शुरू भी नहीं किया था, इकतीस मार्च 2008 उसकी डेडलाइन थी। पीटर मुखर्जी ने इस रास्ते से बाहर आने के लिए नए रास्ते तलाशे और INX media ED media network को बेच दिया, जिसके आशिक स्वामी इंदौर के एक अखबार मालिक भी थे।
पांच साल तक ये मामला यूं ही चलता रहा। अप्रैल 2013 में जब नीरा राडिया प्रकरण सामने आया, तब INX न्यूज के मालिकों में मुकेश अंबानी का नाम आगे था। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस को जब पता चला कि इंदौर का वो अखबार वास्तव में अप्रत्यक्ष रूप से मुकेश अंबानी समूह के स्वामित्व का है, जिसे 7 जनवरी 2009 को INX मीडिया के दो सौ आठ रुपए चौबीस पैसे कीमत वाले शेयर मात्र 10 रुपए में बेच दिए गए। इस तरह सामान्य शेयरधारकों के करोड़ों रुपए मनमाने दाम पर बेचकर आर्थिक घोटाले किए गए। आईपीसी की धारा 120 बी, 415, 418 और 420 के तहत मामले दर्ज किए गए। INX मीडिया की गड़बड़ियों की सूची काफी लंबी है। फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के तहत भी 2010 में मामला दर्ज हुआ था। इसके अनुसार विदेशों से आया सीधा निवेश मॉरिशस की 3 कंपनियों को डाइवर्ट कर दिया गया था। इसके लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड से कोई परमिशन भी नहीं ली गई। ये 3 कंपनियां थी new Fenon private equity limited, new silk route PE Mauritius और दून अर्थ इन्वेस्टमेंट। जांच में पता चला कि मुखर्जी दंपति ने 275 करोड़ 50 लाख रुपए मॉरिशस की 8 ऐसी कंपनियों को ट्रांसफर कर दिए थे जो INX ग्रुप की सहयोगी कंपनियां थी। सितंबर 2015 में ईडी के मुंबई कार्यालय में 2010 के फेमा केस को फिर से खोल दिया गया। P. Chidambaram के खिलाफ जब जांच शुरू हुई तब पीटर मुखर्जी और इंद्राणी मुखर्जी ने खुलकर बयान दे दिए। ईडी ने इंद्राणी मुखर्जी के बयान को तो चार्जशीट में ही शामिल कर लिया। मामला बिल्कुल साफ है कि तत्कालीन वित्त मंत्री ने गलत तरीके से आए करीब 300 करोड़ रुपए का फंड भी नहीं रोका और उसका उपयोग अपने बेटे के कारोबार को बढ़ाने के लिए कर दिया। ये बात अभी तक साबित नहीं हुई है और ना ही कोई खुलासा हुआ है कि मुखर्जी दंपति ने चिदम्बरम को रिश्वत दी या नहीं, या फिर कितनी रिश्वत दी। लेकिन मामला ये है कि रिश्वत नकद में न देकर सेवा के रूप में दी गई। इंद्राणी मुखर्जी का बयान कहता है कि P. Chidambaram ने मामला सुलटाने के लिए कोई रिश्वत नहीं मांगी, लेकिन उनके बेटे कार्ति ने कहा कि अगर 10 लाख रुपए उनके किसी ओवरसीज बैंक अकाउंट में जमा करा दिए जाएं तो मामला निपट सकता है। पीटर ने कहा कि बाहरी बैंक में पैसा ट्रांसफर करना संभव नहीं है। तब कार्ति ने 2 फर्म चेस मैनेजमेंट और एडवांटेज स्ट्रेटेजिक के पेमेंट पर सुझाव दिया। अब इंद्राणी मुखर्जी सरकारी गवाह बन गई है। पीटर मुखर्जी से उनके तलाक की प्रक्रिया जारी है। इंद्राणी जेल में बार-बार कहती रही कि मुझे जेल में जान का खतरा है। कार्ति चिदम्बरम जांच एजेंसियों के हत्थे चढ़ चुके हैं। P. Chidambaram की जमानत हाईकोर्ट रद्द कर चुका है और वे ये लिखे जाने तक लापता हैं। कहा जा रहा है कि Amit Shah चिदम्बरम से अपना हिसाब पूरा करना चाहते हैं, क्योंकि अब Amit Shah गृह मंत्री बन चुके हैं। Amit Shah भी सोहराबुद्दीन फर्जी मुठभेड़ मामले, इशरत जहां केस और एक महिला आर्किटेक्ट के जासूसी के मामले में फंसाए जा चुके हैं। वे इन सब से कानूनी रूप से बाहर आने में सफल रहे। कानूनी रूप से Amit Shah का दामन पाक साफ है, लेकिन P. Chidambaram का दामन अभी तक साफ नहीं कहा जा सकता।
क्या आपका बिजनेस आपके मन मुताबिक मुनाफा नहीं दे रहा? क्या आपका बिजनेस लोगों तक नहीं पहुंच पा रहा? तो आपको चाहिए अपने बिजनेस के लिए एक शानदार video advertisement. Mishi media solutions देगा आपको आपके बिजनेस के लिए शानदार वीडियो एडवर्टाइजमेंट, वो भी बेहद किफायती दामों पर। ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें nine double zero one two double nine six seven two और विजिट करें Mishi media solutions dot com.